Good morning students, class tenth, विषय गणित, प्रश्नावली है नौवीं नौ पॉइंट एक, निर्देशांक ज्यामिति। इसके क्वेश्चन अपने हल करेंगे। तो देखो नौ पॉइंट एक का पहले का प्रश्नावली का पहला जो क्वेश्चन है, क्या दे रखा है आपको? इस प्रकार एक आकृति बनाकर आपसे पूछ रहा है कि पी क्यू आर एस के निर्देशांक ज्ञात करने हैं। तो देखो पी क्यू आर एस के निर्देशांक ज्ञात करने हैं, पी के, क्यू के, आर के और एस के। तो सबसे पहले अपने देखते हैं पी कहाँ है, ये रहा पी। ये वाली अक्ष क्या होती है? एक्स अक्ष, और ये वाली अक्ष होती है वाई अक्ष। जब इस प्रकार निर्देशांक ज्यामिति की अपनी बात करते हैं तो जैसे पी बिंदु है तो सबसे पहले अपने इसका एक्स निर्देशांक देखेंगे। तो नीचे की तरफ़ लेके आते हैं चार और छह के बीच में, तो इसका एक्स निर्देशांक कितना है? पांच। तो पहले क्या लिखते हैं? एक्स निर्देशांक, फिर कोमा, फिर इसका देखेंगे वाई निर्देशांक, और वाई क्या है? दो और चार के बीच में यहाँ पे कितना है? तीन, पांच तीन। पी निर्देशांक, पी के निर्देशांक क्या हुए? पांच तीन। इसी तरह क्यू के निर्देशांक देखेंगे, ये देखो ये होता है मूल बिंदु, और इसके इस साइड के जो मान होते हैं ये होते हैं प्लस में, और इस साइड के मान माइनस में, ऊपर वाले मान प्लस में और नीचे वाले मान होते हैं माइनस में। अब अपने क्यू की बात करें और क्यू का फिर एक्स निर्देशांक देखें तो कितना है? माइनस चार, माइनस चार कोमा, इसका वाई निर्देशांक कितना है? छह, कितना है? छह। इसके बाद देखो आर निर्देशांक, आर बिंदु, आर बिंदु का अपने एक्स अक्ष देखें दो और चार के बीच में यानी कि माइनस तीन कोमा, और इसका वाई निर्देशांक भी कितना है? माइनस दो। फिर एस बिंदु ये रहा, एस का एक्स अक्ष देखें तो कितने पर है? एक पर, और वाई अक्ष देखें तो चार और छह के बीच में कितने पर है? पांच पर और माइनस पांच। ये वाई की वैल्यू प्लस में होती है, ये माइनस में, ये एक्स की प्लस में और ये एक्स की माइनस में। पहले आपको बस एक्स निर्देशांक लिखना है, फिर कोमा लगाकर वाई निर्देशांक लिखना है। ये तो था आपको बिंदु, मतलब बना हुआ ग्राफ दे रखा था, बिंदु लिखने थे, अब आपको बिंदु दे रखे हैं और ग्राफ पर क्या करने हैं, अंकित करने हैं। तो देखो ग्राफ बनाते हैं, ये है अपनी वाई अक्ष और यहाँ पे बीच में क्या होगी अपनी एक्स अक्ष बनाओगे ग्राफ पे, इसको हल करोगे आप, ठीक है। और इस साइड क्या होगे, प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार, प्लस पांच। इस साइड क्या होगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच। ये होगा एक, दो, तीन, चार, और इस साइड क्या होगा, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पांच। ये क्या है, एक्स, एक्स डैश, ये है वाई और नीचे क्या है वाई डैश। इस प्रकार ये ग्राफ बनाओगे। अब देखो पहला बिंदु, एक, पहला एक इसका एक्स अक्ष का एक, देखो ये रहा। फिर प्लस में दो है तो ऊपर की तरफ़ चलना है और ये रहा दो, और एक और दो की सीध में यहाँ पे आप पॉइंट लगा दोगे, ये रहा एक दो। फिर है माइनस एक और तीन, माइनस एक किसका एक्स अक्ष का, तीन किसका वाई का, तो माइनस एक और तीन कहाँ मिलेंगे, ये रे। इनको डैश डैश करके इस प्रकार मिला देना, इसको भी एक और दो। फिर माइनस दो और माइनस चार, माइनस दो किसका एक्स अक्ष का, माइनस चार इसका, इसकी सीध में यहाँ पे आप मिलाओगे तो डैश डैश करके इसको भी और इसको भी मिलाओगे। तीन और माइनस दो, तीन किसका एक्स अक्ष का, माइनस दो वाई का, तो यहाँ पे मिलेंगे। Dash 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 dash, दो ज़ीरो ज़ीरो किसका मान है वाई अक्ष का, वाई का, वाई का मान ज़ीरो कहाँ होता है एक्स अक्ष पर, और एक्स अक्ष पर दो क्या रहा, ये रहा, ये है दो ज़ीरो, ज़ीरो तीन। अब ज़ीरो किसका मान है एक्स का और तीन वाई, तो वाई अक्ष पर क्या होता है इसका मान ज़ीरो होता है, एक्स अक्ष का मान वाई पर क्या होता है ज़ीरो होता है। इस प्रकार ये आपका हो गया, ठीक है। इसके बाद देखो तीसरा क्वेश्चन, फिर वही सेम है, आपको ग्राफ बनाना है। ये सारे क्वेश्चन आप क्या करोगे, ग्राफ पर हल करोगे, ग्राफ पर आपको हल करने हैं। किस प्रकार हल करने हैं आपको मैं बता रही हूँ, ठीक है। ये एक्स अक्ष होगी, ये इसको एक्स डैश, ये वाई अक्ष और ये क्या है वाई डैश। एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार माइनस एक माइनस दो माइनस तीन माइनस चार। पहला क्या है ज़ीरो ज़ीरो, ज़ीरो ज़ीरो कौन सा होता है, ये वाला पॉइंट होता है ज़ीरो ज़ीरो हो गया। फिर है तीन ज़ीरो, तीन किसका होता है, पहला पॉइंट किसका होता है एक्स अक्ष का, एक्स अक्ष का तीन ज़ीरो है तो यहाँ पर वाई का मान एक्स अक्ष पर वाई का मान ज़ीरो, वाई अक्ष पर एक्स का मान ज़ीरो। अब देखो ज़ीरो चार, तो ज़ीरो चार ये रहा। अब ये क्या कह रहा है, ये एक आयत हो, एक आयत बनाना है अब इसका। ये देखो ये इससे मिल गया, ये इससे मिल गया, आयत मिल गया, तो आमने सामने पूरी आकृति बननी चाहिए, तो पूरी आकृति बनाती हैं अपने आयत की। इसके ऊपर की तरफ चलोगे, फिर यहाँ से इसको सीधा बिल्कुल ग्राफ पे बनाओगे तो बिल्कुल सीधा आपके आयत की आकृति यहाँ पे बन जाएगी, यहाँ पे मिल जाएगा। ये बिंदु किसके आएँगे, तो इस प्रकार इसको यहाँ से मिलाओगे, फिर इधर लेके जाओगे और ये इसको मिलाओगे, तो ये बिंदु क्या हो गया, एक्स अक्ष कितना है तीन, वाई अक्ष कितना है चार। आयत बनाना मतलब आमने सामने की भुजाएँ बराबर होनी चाहिए। ये भुजा तो अपने पास बन गई थी, जितनी भुजा ये है चार तक उतनी ये होगी ना, तो ये क्यू अक्ष के फिर निर्देशांक पूछे इसने क्यू बिंदु के, तो वो निर्देशांक क्या होंगे तीन और चार, क्या होंगे तीन और चार। इसके बाद देखना है अपने चौथा क्वेश्चन।
इस प्रकार बिंदु दे रखे हैं और इनको क्या करना है आपको? वो बनाना है उसी ग्राफ पर ही। चलो ग्राफ बनाते हैं। ये अपना हो गया बाई अक्ष, ये अपना हो गया एक्स अक्ष, ठीक है। अपने को जितना चाहिए अपने उतना उतना लिख लेते हैं। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन। पहला क्या है? माइनस एक, ज़ीरो, माइनस एक और ज़ीरो, ये वाला बिंदु ही है। एक ज़ीरो एक ज़ीरो, ये वाला बिंदु हो गया। एक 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 और एक, ये वाला हो गया। ज़ीरो दो ज़ीरो दो मतलब ये वाला। माइनस एक और एक, माइनस एक इसका और एक इसका, ये वाला। अब इसको मिलाओगे, इसको स्केल से यहाँ पे यहाँ पे, फिर इसको इससे, तो ये किसकी आकृति बन गई अपने पास? एक दो तीन चार पाँच, पंचभुज की आकृति किसकी बन गई? पंचभुज की। ग्राफ पे बनाओगे इस प्रकार, इसी प्रकार इनको बनाना है। अपने एक करते हैं, एक क्या करोगे तो खुद बनाओगे। एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ, एक दो तीन चार नौ दस, तीन चार पाँच। माइनस वाला तो है ही नहीं तो अपने नहीं बनाते, ठीक है। एक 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 एक, ये वाला बिंदु आएगा, एक इसका एक इसका, दो चार, इसका दो इसका चार, दो चार, ये वाला बिंदु आएगा। इसको स्केल की सहायता से ऐसे मिला दोगे। फिर आठ चार, इसका आठ और उसका चार, आठ की सीध में यहाँ पे चार पे लेके जाओगे, बिल्कुल सीधी लाइन आएगी क्योंकि चार है, स्केल की सहायता से मिलाओगे तो बिल्कुल सीधी लाइन आएगी। दस एक, इसका दस और इसका एक, दस और एक, इसको इससे और इसको क्या करोगे फिर बिल्कुल सीधी लाइन जाएगी स्केल की सहायता से। तो ये किसकी आकृति बन गई? चतुर्भुज की आकृति बन गई। तो ये वाली क्या करोगे आप खुद बनाओगे। यहाँ पे इधर वाले क्या हो जाती है? माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः। इसी तरह नीचे वाले माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, माइनस चार, माइनस पाँच, माइनस छः। और देखो माइनस दो, माइनस दो, माइनस दो, माइनस दो, ये रहा। माइनस चार दो, माइनस चार इसके, दो इसके, तो माइनस चार दो, ये वाला।
ठीक है, फिर माइनस छः माइनस दो, माइनस छः और माइनस दो यहाँ पे आ गया। फिर है माइनस चार माइनस छः, माइनस चार ये रहा, माइनस छः ये रहा, फिर यहाँ से ये रहा, ये सारे बिंदु मिल गए। इसको इससे मिला दिया, इससे मिला दिया, इससे मिला दिया, इससे मिला दिया। इस प्रकार ये आपके पास चतुर्भुज की आकृति बन गई। बस पहला आ, किसका है? एक्स अक्ष का। पहला किसका है? एक्स अक्ष का। बाद वाला किसका है? वाई अक्ष का। इतना ध्यान रखोगे तो आपकी ये जो क्वेश्चन है वो आसानी से हल हो जाएंगे। तो ये पांच तक के जो क्वेश्चन है वो हल हो गए। छह से जो आगे के क्वेश्चन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।